हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की incoming कॉल अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फ़ोन पर incoming कॉल आता है, रिंगटोन की साउंड की आवाज़ तो आती है लेकिन incoming कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होता है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को ना एक बार रिबूट करना है, ठीक है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए आपको फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन हो जाएगा, ये वाला। इस पेज में आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के android सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप होता है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग <coughs> इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए अगर आप इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से आप दबा के रखेंगे तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का, ठीक है। इस छोटे से पेज में आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे टैप करना है। आपका ना ये पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको ये स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये नीचे क्लियर डेटा का ऑप्शन टैप करना है, आपका ये पेज आएगा। इसमें देखिए पहले ना आपको ये क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये क्लियर कैच का पेज आएगा, इसे ओके करना है। आपका ये जो कैच के सामने वाला डेटा है ना ये आपका जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको दोबारा क्लियर डेटा पे टैप करना है, आपका ये डिलीट ऑल डेटा का पेज आएगा, इसमें आपको ओके करना है। तो आपका ये जो यूजर डेटा है ना इसके सामने वाला डेटा भी आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको ये मोबाइल फ़ोन का कॉलिंग का ऐप रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन की जो incoming कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अब फ़ोन में अपडेट आ जाता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं होता है ना तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन के android सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की जो incoming कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है, ठीक है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, रीसेट या फैक्ट्री रीसेट इन दोनों में से एक लिखना है। तो आपको नीचे फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपको फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो incoming कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है।
मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।